हलो फ्रेंड्स वेलकम टो मैं चैनल अंबे कीचन कैसे हो आप सब आप आप लोग बहुत ही अच्छे से होंगे आज बन रही है अंबे कीचन में मसाला परवल जो भरवा परवल होता है नो उसकी ग्रेवी यह बहुत ही जादा यम्मी अंड टेस्टी बनता है सच में आप आप जाएंगे चाकू से चील लेंगे पूरी तरह नहीं बस उपर से जो होती है एक लेयर की तरह उसे हम गिसके साफ कर देंगे और साफ करने के बाद दोनों तरफ साइड से कट कर देंगे और बीच में एक आधा जो कट का होता है ने चीरा जैसे लगा देंगे बिलकुल यह देखिए और इसे क्या करेंगे हम दूसरी दूसरी बीच का जो सीट होता है जितनी भी उसे हम साड़े के सारे निकाल लेंगे आप इसे स्पून से नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि यह बहुत जादा हार्ट क्रंची जैसा होता है जैसे आप डालों के स्पून तो पर सक लिए मसाली कर लेते हैं जिसके लिए बूपके मेरे वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लिए खनगे्ट केजिए कमेंट कीजिए और जो गलतियां होती है वो भी बताईए और अगर कुछ अच्छा है तो वो भी जरूर बताईए मुझे अच्छा लगेगा चली हमने सारे प्याज जो दे पताये थे न 5 प्याज को हमने फॉइन चॉप्ट कर लिए थी मैंने एक और प्याज ले ली थी और इसको रफली चॉप्ट कर लिया था और दो टमाटर को कट कर लिये थे इसे जो टमाटर और जो हमने प्याज रफली चॉप्ट के थे उसे मिक्सिजार में डाल देंगे उसमें डाल देंगे कुछ लैसन की कलिया और इसमें डाल देंगे चार मिर्ची और उसमें डालेंगे आधी चमच, जीरा और थोड़ा सा पाणी डाल करके पेस्ट बना लेंगे. अब हम एक पैन ले लेते हैं, उसमें डालेंगे सरसो का तेल और जीरा और जब तीरा अच्छे से color change हो जाए, उसके बाद हम डालेंगे उसमें प्याज. और प्याज को इसे चलाते हुए अच्छे से भून लीजिए जब तक बिल्कुल लाइट ना हो जाए हलकी ब्रॉण कलर सी हो जाती है न तब तक और प्याज जब भी भूनते हैं उसमें नमक जरूर डालें क्योंकि इसे बूरने में बहुत असानी होती है प्याज गल्ती बहुत असानी से है तो हमें नमक डाल करके इसे थोड़ी थोड़े स्टार्टिंग में तो प्याज पानी छोड़ती है तो इसे थोड़ा थोड़ा आप छोड़ कर भी सकेंड के लिए छोड़ छोड़के से चला सकते हैं तो देखिया हमारा प्याज बिल्कुल color change हो गया है, बिल्कुल light हो गया है देख रहे हैं बिल्कुल भून के एक तम करंजी जैसे होता है बिल्कुल तैयार हो गया है अब इसमें हम वो paste डाल देंगे जो हमने टमाटे लेसन वगएरा जो सरसोग भी बनाई थी न वो डाल देते हैं और पूरी तरह हम सारे डाल देंगे उसमें थोरा सा पानी डाल के जो भी बची कुछी है वो भी डाल देते हैं उसे वेस्ट क्यों करना और उसे डाल करके हम अच्छे से भूनेंगे इसमें प्याज भी है थोरा सा पानी भी है इसे भूने में थोरा सा टाइम लगता है पर मसाला जब भी भूने इस तरह से बहुत अच्छे से भूने उसका कलर जेंज होना चाहिए मसाला बिलकुल तेल छो इसलिए अभी इस टाय में हम नमक नहीं डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर ढख दे जिससे बूरने में अशानी होती है देखे साइड से हमारा तेल छोड़ने लगा है पर अभी भी यह मसाला गीली इसमें पानी है इसे हम और भी भूनेंगे तो फिर इसे आप बीच में फिर पाल वो मिक्स करके फिर थोड़ी देर पका सकते हैं तो चलिए इसे हम और भी अच्छे से पका लेते हैं देखे अब हमारा माशाला का कलर चेंज हो गया है जितने वो पूरी तरह से पैंच छोड़ने लगा है तेल भी छोड़ दिया मसाला यह देख रहे हैं यानि कि हमारा माशाला बिल्कुल अब रेड़ी है इसका कलर भी देख रहे हैं कितना सुन्दर आ गया और खुसबू तो पूछे मत इतनी अच्छी आ रही है तो मैंने इस टैम में क्या कर दी हूँ अब क्या करूंगी मैं इसके आधे मसाले न उपाइन में ही छोड़ दूंगी ग्रेवी के लिए और आधा मैं श्टप करूंगी परवल में इसलिए मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ अब परवल को हम ले लेंगे परवल जो हमने कट करके रखी थी और इसे दोनों तरब से ऐसे दवाएंगे न तो बीच का होल ऐसे हो जाएगा जिसमें आपको इस्टप्ट करने में आसानी होगी आप ये मसाला भी बहुत गरम है आप चाहे तो इसे ठंडा करके भर सकते हैं तो मैं इसे अब ये भी गरम गरम होती है आपको पता है एक हास्पाइफ खितनी ज़्यादा नहीं रहता है तो इसे जल्दे जली करना होता है मैं के स्पून की साहता से भर सकती हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं है जब तक एक दो में भरेंगे आपका मसाला ओलेड़ी ठंडा तो इस तरह आप इसमें भर दे तो चलिए हम सारे मसाले भर लेते हैं परवल में और उसके बाद हम उसे फ्राइ कर लेंगे तेल तो मैं डाल चुकी हूँ ज़्यादा नहीं है थोड़ा कम भी नहीं है लेकिन आप तेल इस टाय में कम ही डाले क्योंकि ये मसाला थोड़ा सा निकलने लगता है जब इसे फ्राइ करेंगे तो देखने हूँ थोड़ा सा मोस की खुल जाती है आप चाहिए तो इसे लॉंग से सिल भी कर सकते हैं तो इसे क्या होता है मसाल तेल ना थोड़ा गंदा हो जाती इसलिए इसमें एक्ष्टा तेल ना डाले तो मैं भी फिर भी फ्राइ तो करना ही है तो इसमें थोड़ा डाल देती हूँ आप चाहिए तो सोलो फ्राइ भी इसमें कर सकते हैं तो देखिए हम दें दोनों तरप से पलट करके जो हमारा कलर चेंज हो गया परवल का हमने निकाल लिया है अब दूसरी वाली जो परवल थी उसे भी मैंने त कर ले थी आप अलू स्किप कर सकते हैं पर मुझे पसंद है जब कोई मसालेदार सब्जी उसमें आलू हो तो मजाहिए आ जाता है तो इसलिए मैं उसमें अलू जारूर ंडालती हूँ जहां है तो इसलिए मैं पानि डाल करके उसे थे तो पोड़े अच्छ्य होनी चाहिए फिर उसमें अच्छे से मैं बॉयल आने दूंगी अब देखे इस तरह से जब बॉयल आपकी आने लगेगी ग्रेवी में तो हमने जो मसाले भड़के रखे थे न परवल वो परवल को उसमें डाल देंगे डाल करके पूरी पानी मुझे टिप कर देंगे और उसे फ्राई तो हम कर लेते पर अंदर से हमारी परवल उतनी अच्छी से सौप्ट नहीं होती जितने हमें सब्जी में खाने के लिए चाहिए तो हम चेक कर लेते हैं पर हमारी परवल अभी पकी नहीं है क्योंके स्मूदली ये कट नी रही है इस से मैं पांच मिनट के लिए और धक के पका लूँगी इस टाइम में हमारी सबजी पूरु तयार है हमने परवल चेक कर ले थी और ये देखे कितनी मसालेदा टेश्टी सा बना है और इसे आप अभी इतनी गरम में तो सर्व नहीं करेंगे जब आप ठंडा ठंडा सर्व करेंगे थोड़ी सी मतलब नॉर्मल ह तो ठीक हो जाते हैं इसमें कोई भी करब मसाले कोई भी मसाले एक्ष्टा की जरुत नहीं है क्योंकि मस्टर्ड वाली जो ग्रेवी बनती है ये इसकी टेस्ट ही अलगी होती है इसमें कोई एक्ष्टा मसाले की जरुत नहीं पड़ती है तो इस भरवा परवल को आप क्या क कहना चाहोगे लाइक से और सब्सक्राइब करना चाहोगे थैंक यू सू मच्छ टेक के रिन बाबाई